भाई इसी महल में उन्होंने अपना निवास बनाया। रानी का जो शयन कक्ष, जहाँ पर रानी अपना समय बिताया करती थी, और इस कक्ष के अंदर अद्भुत मूर्ति दिखाने जा रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, डीएस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम झांसी में उत्तर प्रदेश में स्थित jhansi ki rani Lakshmibai के महल पर पहुंच रहे हैं। यह आयताकार में बना हुआ दो मंजिला महल है। जब झांसी का किला रानी लक्ष्मीबाई से अंग्रेज़ों ने छीन लिया तो कुछ समय के लिए रानी लक्ष्मीबाई इसी महल में उन्होंने अपना निवास बनाया। दोस्तों आप ये पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कई रानी लक्ष्मीबाई से संबंधित विभिन्न चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पर एक चौक बना हुआ है और उस समय के दो फव्वारे और बीच में एक कुआं बना हुआ है। और चलिए मैं आपको लिए चलता हूँ jhansi ki rani का जहाँ पर दरबार लगा करता था। जब अंग्रेज़ों ने रानी से झांसी का किला छीन लिया तो रानी लक्ष्मीबाई इसी महल में अपना निवास और दरबार लगाया करती थीं। यहाँ पर ये दोनों साइड में गैलरी बनी हुई है और बहुत ही कमाल की इस दरबार हॉल के अंदर पेंटिंग्स उस समय की बनाए गए हैं। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसकी जो छत है वो लकड़ी से बनी हुई है। देखिए कितनी सुंदर चित्रकारी, और ये छत लकड़ी से आज भी गहरे कलरों से कई प्रकार की पेंटिंग्स इस दरबार हॉल के अंदर देखने को मिलती हैं। यह दो मंजिला महल जिसमें छह बड़े कक्ष हैं और कुछ छोटे छोटे कक्ष बने हुए हैं। और ये रानी का जो शयन कक्ष जहाँ पर रानी अपना समय बिताया करती थी, और इस कक्ष के अंदर भी खूबसूरत रंग बिरंगे कलरों से पेंटिंग्स की गई हैं और इसकी छत भी लकड़ी से बनी हुई है। देखिए कितने कमाल की जो पेंटिंग्स है वो आज भी देखने को मिलती है। तीन सौ साल बाद भी यह पेंटिंग्स देखिए कितनी खूबसूरत, कई पशु पक्षी भी इसमें दिखाई देते हैं। और अब हम अंदर की तरफ चलते हैं और एक और हॉल के अंदर रानी लक्ष्मीबाई से संबंधित विभिन्न चित्र पेंटिंग्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ये अस्त्र शस्त्र और रानी लक्ष्मीबाई के जीवन से संबंधित कई चित्र इसके अंदर देखने को मिलते हैं। ये देखिए, युद्ध करते हुए चित्र कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। विभिन्न चित्रकारों ने ये चित्र पेंटिंग्स बनाई हुई हैं जो यहाँ पर प्रदर्शनी लगी हुई है। और अब हम चलते हैं इसके नीचे वाली जो मंजिल है वहाँ पर। इसके अंदर जो गैलरी और नीचे के जितने भी कक्ष हैं उनमें सभी में विभिन्न समय पर यहाँ पे आठवीं से नौवीं से लेकर के बारहवीं शताब्दी तक की जो झांसी और उसके आसपास से प्राप्त मूर्तियाँ खुदाई में जो प्राप्त हुई वो यहाँ पर इन कक्षों के अंदर रखी गई हैं। और देखिए उस समय का फव्वारे यहाँ पर बने हुए हैं। दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ एक अद्भुत जो संगीत कक्ष था। बाहर से यह संगीत कक्ष देखने में दो मंजिल का दिखाई देता है, लेकिन अंदर से ये एक ही मंजिल का कक्ष बना हुआ है और ये बीच में से दो भागों में बटा हुआ है। एक आर्च बना हुआ है और ये रोशनी की पर्याप्त व्यवस्था और ये लकड़ी की छत। और चलिए यहाँ पर विभिन्न मूर्तियाँ जो लगी हुई हैं, देखिए कितनी सुंदर। और अभी मैं आपको एक ऐसी अद्भुत मूर्ति दिखाने जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर एक स्त्री अपने बालक को दूध पिलाती हुई और ये एक ही पत्थर पर सैकड़ों सैकड़ों मूर्तियाँ तराशी गई हैं। कितनी सुंदर नक्काशी इन पत्थरों पर की गई है। अभी आपने rani Mahal jhansi देखा दोस्तों। Thank you. जय हिंद, जय भारत।